नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल अल्टीमेट knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोगों ने भी कभी ना कभी तो cryptocurrency के बारे में ज़रूर सुना होगा, क्योंकि आजकल हर कोई इंसान cryptocurrency के लेन देन के बारे में जानना चाहता है। cryptocurrency ने फाइनेंशियल मार्केट में आते ही अपनी एक मजबूत पकड़ बना ली है, जिससे हर इंसान इसको लेकर के काफ़ी उत्सुक है। अगर आप लोग cryptocurrency को थोड़ा सा भी जानते होंगे तो इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं कि cryptocurrency एक digital मनी है, जिस कारण से cryptocurrency का किसी भी प्रकार से कोई फिजिकल लेन देन नहीं होता है। आप सब लोग इस बात को तो जानते ही हैं कि डॉलर, रुपए या फिर यूरो ये भी एक प्रकार की currency है, लेकिन इस currency के ऊपर सरकार का अधिकार होता है और सरकार ही इस currency को रेगुलेट करती है, जिस कारण से ये currency सेंट्रलाइज currency कहलाती है। लेकिन cryptocurrency एक डिसेंट्रलाइज currency है, इसके ऊपर ना ही तो सरकार और ना ही किसी व्यक्ति का कोई हस्तक्षेप होता है। Cryptocurrency peer to peer electronic system है, जो कि इंटरनेट के माध्यम से उपयोग की जाती है। cryptocurrency का लेन देन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के द्वारा इंटरनेट के माध्यम से किया जाता है। cryptocurrency कभी भी किसी व्यक्ति या संस्था के द्वारा संचालित नहीं की जाती है और ना ही इस पर किसी भी सरकार या bank का कोई अधिकार होता है और ना ही उनका किसी भी प्रकार से कोई रोल होता है। cryptocurrency एक डिसेंट्रलाइज currency है, जिस कारण से इसके मूल्य में बहुत जल्दी उतार और चढ़ाव आता है। cryptocurrency की ट्रेडिंग यानी कि इसके लेन देन की प्रक्रिया को काफ़ी जोखिमपूर्ण माना जाता है। यूं तो आज मार्केट में हजारों cryptocurrency है, लेकिन कुछ ही cryptocurrency है जिन पर लोगों का अच्छा खासा विश्वास है और उन्हीं में से एक है bitcoin. cryptocurrency की ट्रेडिंग को काफ़ी सोच समझ के और एक्सपर्ट की सलाह के बाद ही खरीदना चाहिए। कई देशों में crypto trading को लीगल माना गया है, तो वहीं पर आज भी कई देशों में cryptocurrency पर पूरी तरह से प्रतिबंध है।